Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan geography में Animal Husbandry से रिलेटेड दो वीडियोस ऑलरेडी डाल चुका हूँ। ये आज का अपना तीसरा वीडियो रहेगा जिसमें Animal Husbandry से रिलेटेड जितने भी कंटेंट, जितना भी अलग जो एनिमल्स हैं important livestock point of view से देखें तो उनमें आज अपन बात करेंगे camels, horses, chicken, pigs. Pigs को स्वाइन भी बोल सकते हैं, हॉग भी बोला जाता है कई जगहों पे, इनके बारे में देखेंगे। और साथ में अपन ये देखेंगे कि राजस्थान के अंदर कहाँ कहाँ पर इनकी स्प्रेड है, कौन कौन से ज़िलों के अंदर ये फैले हुए हैं या फिर मिलते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को आप चैनल ज्वाइन कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना डिस्कशन। फर्स्ट है Camel. Camel जो है ऊँट है, उसको बोला जाता है रेगिस्तान का जहाज, the ship of desert. इसकी वजह क्या है? जब आप Camel की स्ट्रक्चर देखोगे तो एक तो हाइट, लंबी लंबी टांगे, दूसरा जो हम्प होता है, कुबड़ होती है, उसके अंडर में होता है फैट स्टोरेज, मतलब वहाँ पर वसा का स्टोरेज होता है। तीसरा स्किन बहुत मोटी होती है, थिक स्किन होना। चौथा स्पॉन्जी फुट, मतलब जो फीट्स होते हैं, लेग होते हैं, फीट जो नीचे से होते हैं वो गद्दीदार फीट्स होते हैं। और इन सभी चीज़ों की वजह से ये जो है स्पॉन्जी फीट है, ये क्या अलाउ करते हैं, इनको तेज़ दौड़ने के लिए अलाउ करते हैं। डेजर्ट एरिया के अंदर पैर धंसते नहीं है और आराम से दूर तक भाग सकते हैं। तो इस वजह से एक तो ये, और दूसरा इनके अंदर एक कैपेसिटी होती है वाटर स्टोरेज की, एक साथ में छः सात दिन का पानी पी सकते हैं ये, और वो पानी स्टोरेज धीरे धीरे रहता है। स्किन मोटी है इसलिए पसीने कम आते हैं, गर्मी कम लगती है, तो उस वजह से क्या होता है, ये बहुत लंबे टाइम तक बिना पानी पिए भी रह सकते हैं। तो ये सारी जो इसकी कंडीशंस हैं, ये सारी की सारी कहीं ना कहीं डेजर्ट एरिया के अंदर सर्वाइव करने के लिए इनको एक तरीके से एक कैपेबिलिटी प्रोवाइड करती हैं, और that's why we call camel as the ship of desert. अब राजस्थान के पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो राजस्थान का स्टेट एनिमल भी बोला गया है इसको, और आप ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि कौन सी डेट को डिक्लेयर किया गया था Camel को स्टेट एनिमल, ठीक है, डोमेस्टिकेशन कैटेगरी के अंदर। जबकि ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे कि वाइल्ड लाइफ के अंदर स्टेट एनिमल कौन से एनिमल को कंसिडर किया हुआ है राजस्थान के अंदर। ये दो चीज़ें आप मुझे बताओगे। एक दो चीज़ें और मैं पूछने वाला हूँ, उनके बारे में आप मुझे बताओगे, ज़रूर से देख ही लेना इनको, ठीक है। नाइनटीन्थ जो Livestock census हुई थी 2012 में, उसमें पॉपुलेशन थी Camels की 3.25 लाख, जो 20th Livestock census के अंदर घट के हो गई 2.13 लाख। तो टोटल डिक्रीमेंट कितने परसेंट का हुआ? 34.69%। This is huge, ठीक है। इतना पॉपुलेशन डिक्रीमेंट हो रहा है। इसीलिए कहीं ना कहीं कंजर्वेशन पॉइंट ऑफ व्यू को दिमाग में रखते हुए राजस्थान गवर्नमेंट ने 2014 में स्टेट एनिमल कंसिडर किया था Camel को। राजस्थान को देखा जाए तो इंडिया में इकलौता या सबसे ज़्यादा Camels कहाँ पे मिलते हैं? राजस्थान के अंदर। और राजस्थान में पर्टिकुलर बात करें तो हाईएस्ट बाड़मेर में है तो लोवेस्ट धौलपुर में है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका आप। नेक्स्ट, अब देखते हैं इंपॉर्टेंट Breeds राजस्थान में Camel की कौन कौन सी मिलती है। तो पहला है Naachna ऊँट। Naachna नाम से आ रहा Naachna, that means dancing camel. तो ये देखो आप, डांस करता है। पुष्कर का जो मेला लगता है कार्तिक मंथ में, अराउंड नवंबर, अक्टूबर नवंबर मंथ में लगता है, तो वहाँ पे ये ऊँटों का मेला लगता है, वहाँ पर ये देखने को मिलता है, बहुत बढ़िया। तो Naachna ऊँट जो है मेनली प्रेवलेंट है जैसलमेर वाले रीजन में, और ये फेमस है ऑल ओवर इंडिया अपनी ब्यूटी, सुंदरता के लिए। अपना वेट लिफ्टिंग करेज, जो इसकी क्षमता है उससे ज़्यादा वेट लिफ्ट करने की क्षमता रखता है ये, ठीक है। और ये गुड वेट कैरियर है, अपन ने बात कर लिया, करेज की बात कर ली, तो इन चीज़ों के लिए इंपॉर्टेंट। तो कई बार पूछ लिया जाता है कि Naachna, Gomath, ये जो हैं ये कौन से एनिमल की Breeds हैं, आप बताओ ऑप्शन में, तो आंसर हो जाएगा अपना क्या, Camel. दूसरा है Gomath. Gomath जो है वो इस तरीके के Camel होते हैं, आपके सामने है। ये फलौदी जोधपुर में मिलते हैं और बीकानेर वाले रीजन में भी प्रेवलेंट है, और ये Camel राइडिंग के लिए बेस्ट कंसिडर किए जाते हैं। Camel राइडिंग वेस्टर्न राजस्थान में टूरिज्म का जो इम्पोर्टेंट एक सेगमेंट है, बहुत सारे सेगमेंट्स हैं, उन सेगमेंट्स में से एक है Camel राइडिंग। तो Camel राइडिंग के लिए Gomath. अदर Breeds की बात करें तो Camel की राजस्थान मिलती है सिंधी, अलवरी और कच्छी, ठीक है। कच्छ वाले रीजन से, अलवर वाले रीजन से, और सिंध, सिंध मतलब पाकिस्तान से जो बॉर्डर कनेक्टेड है, जिसमें जैसलमेर बाड़मेर वाला रीजन मेनली आता है, वहाँ पर अदर Breeds अपने को मिलती है Camel की। राजस्थान में जो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर जोहड़ बीड़ करके एक जगह है, वहाँ पर Camel रिसर्च सेंटर स्टैब्लिश किया हुआ है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक Camel रिसर्च सेंटर चल रहा है जो जोड़बीर बीकानेर में स्टैब्लिश्ड है। और आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि जो Camel मिल्क होता है, ऊँटनी का जो दूध होता है, उसके ऊपर रिसर्च भी चल रही है और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है ये इम्यूनिटी इम्प्रूव करने के लिए। इवन एच आई वी एड्स के ऊपर भी ये एच आई वी एड्स के ट्रीटमेंट में भी ये इफेक्टिव एक तरीके से रिसर्च में मिला है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सेंट्रल Camel रिसर्च सेंटर कहाँ पर? जोड़बीड़ बीकानेर में। अब बात करते हैं घोड़ों की, Horses की। राजस्थान का इंडिया में तीसरा स्थान आता है, पहला यूपी का है, दूसरा जम्मू कश्मीर का है और तीसरा फिर राजस्थान का आ जाता है। Livestock पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो सेंसस जो 19वीं हुई उसके हिसाब से अड़तीस हज़ार घोड़े थे, जो 20वीं में घट करके हो गए चौंतीस हज़ार। तो डिक्रीमेंट कितना आ गया? दस पॉइंट आठ पाँच प्रतिशत की कमी आई। तो हाईएस्ट अगर आप देखोगे तो बाड़मेर में मिलते हैं, जबकि लोवेस्ट घोड़ों की संख्या कहाँ मिलती है? बांसवाड़ा में।
अलग अलग इंपॉर्टेंट Breeds की अगर बात करें जो राजस्थान में मिलने वाले घोड़े हैं तो उनमें पहला है Malani. Malani जो है ये सिवाना, गुडा Malani, बाड़मेर वाले रीजन में मिलते हैं। Malani यहीं से नाम आया है, विलेज है ये। तो Malani, गुडा Malani विलेज, गुडा Malani के पास में सिवाना रीजन और गुडा Malani जो कि बाड़मेर में है, यहाँ पर ये प्रेवलेंट है। That means कि बाड़मेर में ये मेनली मिलते हैं। और ये Horse रेसिंग जो होती है उसके अंदर घुड़सवारी या घुड़दौड़ जो होती है उसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिया के अंदर जो भी Breeds हैं उनमें कहीं ना कहीं उनकी इंपॉर्टेंस रहती है। Marwari दूसरी ब्रीड आती है जो मारवाड़ रीजन, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे कि मारवाड़ रीजन में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। ये चीज़ मैं ज्योग्राफी में अच्छे से कवर कर चुका हूँ, प्लेलिस्ट में जाके देख लो, डिफरेंट रीजनल नेम से एक वीडियो है उसमें बताया हुआ है। नहीं पता है तो पता हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि मारवाड़ रीजन में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। तो मारवाड़ रीजन में Marwari घोड़े मिलते हैं और राजस्थान में जितने भी घोड़े हैं उनमें ज़्यादातर घोड़े इसी ब्रीड के हैं, Marwari ब्रीड के। नेक्स्ट आता है Kathiyawari. काठियावाड़ वही गुजरात, तो गुजरात से अटैच जो भी डिस्ट्रिक्ट्स होंगे उनमें कहीं ना कहीं प्रेवलेंस मिलेगी। तो देख लो उदयपुर, सिरोही, जालोर और भीलवाड़ा वाले रीजन में Kathiyawari घोड़े ज़्यादा मिलते हैं। और इन घोड़ों की बात क्या बेस्ट क्या है कि Horse राइडिंग के लिए बेस्ट है और साथ में इनका जो फेस है ये अरबी घोड़ों की तरह दिखाई देता है। तो ये स्पेसिफिकेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर Kathiyawari घोड़ों की बात करें। अगर इंपॉर्टेंट Horse ब्रीडिंग सेंटर्स की बात करें, मतलब घोड़ों के प्रजनन केंद्रों की बात करें, तो बिलाड़ा जोधपुर में है एक, एक सिवाना बाड़मेर में है, एक मनोहर थाना झालावाड़ में है, एक बाली जगह है पाली में वहाँ पर भी, और पाली खुद में भी इंडिविजुअल जो सिटी है वहाँ पर भी है, जालोर में भी है, और इसके अलावा चित्तौड़गढ़। तो इस तरीके से सात इंपॉर्टेंट Horse ब्रीडिंग सेंटर्स हैं राजस्थान में अगर बात की जाए। घोड़ों की अगर बात आती है तो घोड़ों से संबंधित एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जगह है जिसका नाम है आलमजी का धोरा। उसको पिलग्रिमेज ऑफ Horses के नाम से भी जाना जाता है। और ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसके ऊपर कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं कि पिलग्रिमेज ऑफ Horses किसको बोला जाता है, तो वो है आलमजी का धोरा। कहाँ पर है ये? गुड़ा Malani क्षेत्र के पास में ही, बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में। ओके, नेक्स्ट आता है डोंकी। डोंकी की बात की जाए तो ऑल ओवर इंडिया राजस्थान का नंबर एक है, सबसे ज़्यादा गधे हैं राजस्थान में। और 19वीं Livestock census की बात की जाए तो वहाँ पॉपुलेशन थी इक्यासी हज़ार, जो कि 20वीं Livestock census में घट के होगी केवल तेईस हज़ार। तो आप देख सकते हो 71.31% का डिक्रीमेंट आया है। और पॉपुलेशन देखोगे तो सबसे ज़्यादा बाड़मेर में है और सबसे कम दौसा में है।
अगर गधों की बात की जाए, डोंकीज़ की बात की जाए, तो सबसे इम्पोर्टेंट एक एक्टिविटी होती है, एक फेयर लगता है, मेला लगता है गधों का, वो लगता है कहाँ पे? लूनियावास। लूनियावास कहाँ पे पड़ता है? चाकसू के पास में एक खानिया बंधा करके जगह है, वहाँ पर ये लूनियावास गांव है चाकसू के पास में, वहाँ पर खानिया बंधा करके एक जगह है उसी गांव में, वहाँ पर ये मेला भरता है गधों का, ये फेमस है। और गधे जो हैं वो पूजे भी जाते हैं, इनकी वैल्यू भी है। किस पॉइंट ऑफ व्यू से? क्योंकि ये माता शीतला माता के, आप शीतलाष्टमी नाम से आपने त्यौहार का नाम सुना होगा, तो शीतला माता की जो पूजा होती है, तो शीतला माता की जो सवारी है वो क्या है? डंकीज ही होते हैं, डंकी ही है। इसलिए जो चाकसू में है ये जो मेला भरा जाता है ये शीतला माता के मंदिर के नियर बाय ही भरा जाता है। आर्ट एंड कल्चर में ये चीज़ अपन और डिटेल से देखेंगे। इनके अलावा राजस्थान के अंदर अगर सुअरों की बात करें या सुक्कर की बात करें, Pigs, स्वाइन या फिर हॉग की बात करें, ये सारे मैं सिनोनिम बोल रहा हूँ, हल्का फुल्का वेरिएशन होता है इनके अंदर, पर अपन जनरल बात करें तो Pigs की बात करें तो इनका डोमेस्टिकेशन होता है मीट पर्पज से, मांस के लिए। मांस इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनकी मांस को क्या बोलते हैं? पोक, PORK, ठीक है, पोर्क बोलते हैं। हाईएस्ट पॉपुलेशन है Pigs की वो जयपुर में है, जबकि लोवेस्ट है वो सिरोही में है। और एक वाइट सॉरी फॉरेन ब्रीड है लार्ज वाइट यॉक, उसके लिए गवर्नमेंट ने एक फार्म भी स्टैब्लिश किया हुआ है, गवर्नमेंट्स स्वाइन फार्म, वो कहाँ पर है? अलवर में। क्योंकि जो डिमांड है पॉक की वो कहीं ना कहीं बनी रहती है, तो उसको फुलफिल करने के लिए जो इंडियन स्वाइन्स हैं, इंडियन Pigs हैं, उनकी क्या हो रही है, ज़्यादा पोचिंग हो रही है, तो इस वजह से एक नया ऑप्शन निकाला गया है। पोचिंग का मतलब इलीगल हंटिंग, तो उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए लार्ज वाइट यॉक ये ब्रीड है स्वाइन्स की, फॉरेन ब्रीड है, इसका एक फार्म स्टैब्लिश किया गया जिससे कि जो मीट की डिमांड है उसको फुलफिल किया जा सके। नेक्स्ट है चिकन, मुर्गे। सबसे ज़्यादा चिकन्स होते हैं वो कहाँ पर? चिकन फार्म आपने बहुत देखे होंगे, तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर मिलते हैं? Ajmer में, और सबसे कम है धौलपुर में। और राजस्थान के अंदर अगर अंडों की टोकरी की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा अंडों का प्रोडक्शन होता है वो Ajmer में। जैसे कि चिकन सबसे ज़्यादा जहाँ पर होंगे वहीं पर अंडे, तो Ajmer को क्या बोला जाता है? राजस्थान बास्केट ऑफ एग्स। इसकी अगर मेन Breeds की बात करें चिकन की, तो देसी और विदेशी दोनों में डिवाइड कर सकते हैं। तो देसी के अंदर आती है आसील, बरसा और तेनी, ये तीन इंपॉर्टेंट है, आसील, बरसा और तेनी। जबकि फॉरेन के अंदर जो फॉरेन ब्रीड है उसमें इंपॉर्टेंट है लेगहॉर्न वाइट, लेगहॉर्न वाइट। अभी आपको पता होगा रिसेंटली 2017-18 में कड़कनाथ मुर्गे को जीआई टैग मिला है। कहाँ पर, कहाँ के कड़कनाथ को? एमपी, मध्य प्रदेश। तो इस वजह से कड़कनाथ मुर्गे की अपने आप में इंपॉर्टेंस हो गई, इसके मीट की, इसके चिकन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो गई। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए राजस्थान गवर्नमेंट ने भी कड़कनाथ स्कीम स्टार्ट की, जो मेजरली कहाँ पे चल रही है, झालावाड़ वाले रीजन में, और जनरल आप देखोगे तो हाड़ौती रीजन में ये चल रहा है। और हाड़ौती रीजन आपको पता है, अपन ने मैपिंग देखी थी, ये एमपी के नियर बाई एरिया हो जाता है। इस वजह से यहाँ पर कड़कनाथ स्कीम का इफेक्ट जो सॉरी जीआई टैग मिला हुआ है कड़कनाथ को एमपी में, उसी चीज़ का इफेक्ट हाड़ौती रीजन में कहीं ना कहीं स्कीम के थ्रू देखा जा सकता है, जिससे कि जो भी पोल्ट्री फार्म के अंदर काम होते हैं उन चीज़ों को एनहेंसमेंट मिले और एक बढ़िया क्वालिटी का अगर चिकन बेचा जा सकता है तो उससे क्या होगी, इनकम सोर्सेज भी बढ़ेंगे, लाइवलीहुड सिक्योर होगी। तो इस तरीके से लाइव स्टॉक के ऊपर रिलेटेड लेटेस्ट डेटा के साथ में अपन ने पूरा कवर कर लिया है। और जहाँ तक है अब एक या दो लेक्चर और आएंगे जिसमें अगर आप इंडस्ट्री की बात करो, राजस्थान इंडस्ट्री की, तो देखो राजस्थान इंडस्ट्री को अगर ज्योग्राफी में पढ़ाता हूँ तब तो थोड़े पाँच छः लेक्चर हो जाएंगे, और अगर उसी चीज़ को मैं अगर इकोनॉमिक्स में लेके जाता हूँ राजस्थान इकोनॉमी के अंदर, तो यहाँ पर अपने दो से तीन वीडियोज़ के अंदर Rajasthan Geography कंप्लीट हो जाएगी। तो देखते हैं, डिपेंड करेगा कि मैं किस हिसाब से करता हूँ, सोच के फिर करता हूँ। अगर इकोनॉमी के अंदर इकोनॉमी सॉरी इंडस्ट्रीज़ ऑफ राजस्थान अपन इसी में डालेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार वीडियोज़ और आएंगे, ज़्यादा नहीं आएंगे। एक ट्रांसपोर्टेशन का आएगा एक या दो वीडियोज़, तो वो सारी चीज़ें कवर हो जाएगी आपकी थॉरली। एक एक चीज़ भी मैंने जो भी कोर्स कवर किया है आपके लिए अभी तक, वो सारा ए टू जेड बढ़िया से बढ़िया तरीके से एकदम बुलेट पॉइंट के अंदर आंसर देने की कोशिश की है, ठीक है। तो वीडियोज़ को शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। Thank you very much.